Hello friends, tech beer channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं जो आपका One Time Registration है वो आप कैसे कर सकते हैं। लाइक इस पहले तो हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि इस One Time Registration का फ़ायदा क्या हुआ। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपको जो फीस वगैरह है सब एक टाइम ही देनी है और फॉर्म वगैरह भरने की जरूरत नहीं, बस आपको एक बार ही One Time Registration के लिए फॉर्म भरना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, पहले अपनी S S O I D login कर लेनी पड़ेगी। आपके S S O I D login करते हैं आपको पेज कुछ इस तरह दिखेगा। तो मैं इसको क्लियर रिसेंट सर्च कर देता हूँ। तो आप जैसे ही देखेंगे ये S S O I D यहाँ पर मेरे को लॉगिन करनी पड़ रही है, तो मैंने यहाँ पर S S O I D अपनी लॉगिन कर दी है। इनवैलिड कैप्चा बताया तो मैंने कैप्चा रिफ्रेश किया। ये सब कुछ मैं लाइव कर रहा हूँ तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है। इसके बाद मैंने लॉगिन किया, ये लॉगिन अभी भी नहीं हुआ। तो ये बोल रहा है आप ऑलरेडी लॉगिन है, मैंने इस पर टिक करके इसको लॉग आउट कर दिया। तो ये, ये आपको इस तरह से दिखेगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल खोलना है। तो रिक्रूटमेंट पोर्टल खोलने के लिए आप यहाँ पर आर ई सी करेंगे तो आपको ये रिक्रूटमेंट पोर्टल इस तरह से दिख जाएगा। ये आपका रिक्रूटमेंट, आप ये फिर ये पता ही नहीं गवर्नमेंट का क्या है, मेरे को आज तक समझ में नहीं आया। जबकि आप देख सकते हैं लाइव चल रहा है तो भी अभी दो सेकंड में ये लॉग आउट हो गया। और यह बोल रहा है आप ऑलरेडी लॉगिन हो, इसको लॉग आउट किया, फिर ये किया, फिर लॉगिन हो गए। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पर आपको रिक्रूटमेंट पोर्टल सर्च करना है। जैसे आप आर ई सी लिखेंगे रिक्रूटमेंट पोर्टल आ जाएगा, आपको ये वाला रिक्रूटमेंट पोर्टल खोल लेना है। इसके बाद आपको स्क्रीन कुछ इस तरह दिखेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं one time registration, one time registration पे क्लिक किया। यहाँ पर आपको अपना जन आधार कार्ड डालना है। यहाँ पर मैं अपना जन आधार कार्ड का नंबर डाल दूंगा। अगर आपका जन आधार कार्ड नहीं है, आप आधार से करना चाहते हैं, आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए I want to fetch data from Aadhaar. लेकिन अगर आप जन आधार से करते हैं तो बेस्ट रहेगा। तो यहाँ पर मैंने अपना जन आधार कार्ड नंबर डाल दिया है। यहाँ पर जन आधार नंबर कार्ड डालने के बाद मैं यहाँ पर करूँगा फैच मेंबर्स पे क्लिक। अब यहाँ पे देख सकते हैं दो मेंबर्स आ गए हैं। यहाँ पर मैंने अपना नाम सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको इस डिटेल्स कुछ इस तरह से दिखेगी। यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। OTP has been send. यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी, मतलब आपको ओटीपी, ओटीपी डाल के वेरीफाई करना है। यहाँ ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपको ये स्क्रीन कुछ इस तरीके से दिखेगी। इसके बाद आपको सारी डिटेल्स चेक कर लेनी है। यहाँ पर आपको वेरीफाई ओटीआर पर क्लिक कर देना है। ये बोला प्लीज एंटर ईमेल, मैं get email from SSO profile पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पर वेरीफाई डिटेल्स, फाइनल सबमिट। यहाँ फिर से एक ओटीपी आएगा और इस ओटीपी को आते ही मुझे डाल देना है। यहाँ ओटीपी है, ये ओटीपी डालने का वेरीफाई करना है, ओटीपी वेरीफाइड। और यहाँ पर आपका देख सकते हैं मेरा One Time Registration नंबर आ गया है। Now you can fill application form. अब आप ये जो है इसमें ये सब आने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर पे फीस पे क्लिक करना है। यहाँ पे फीस करेंगे, are you resident of Rajasthan, अगर आप है तो येस कीजिए, नहीं है तो नो कीजिए। यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, मैंने अनरिजर्व कैटेगरी सेलेक्ट कर ली है। अभी बता रहा है कि अनरिजर्व की जो फीस है छः सौ रुपये है, तो मैं इस पर पे फीस पे क्लिक कर दूंगा। पे फीस पे क्लिक करते कुछ इस तरीके से आएगा। अब आप ये पूछेगा कैसे करना है, मैं क्यूआर कोड पेमेंट पे सेलेक्ट कर दूंगा और ये फ़ोन पे पे करूँगा, मैं पे नाउ पे क्लिक करूँगा। इसके बाद मैं एक क्यूआर कोड आ जाएगा, शो कोड पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर शो कोड पे क्लिक करते ही मैं अपना जो भी मेरा मोबाइल है उसे स्कैन करके कर दूंगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं सब कुछ लाइव आपके सामने ही हो रहा है। तो ये मैंने ये किया, ये मैंने फ़ोन से पेमेंट डन और ये मेरा पेमेंट हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं। अब आपको ये आपकी जो आईडी ये है पूरा हो चुका है One Time Registration. और यहाँ आप यहाँ चाहे तो व्यू रिसिप्ट पे क्लिक करके रिसिप्ट भी देख सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching. अगर आपको कोई भी कमेंट या क्वेश्चन आप नीचे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।